सम इंपोर्टेंट सिनॉनियम्स वर्ड्स पहला वर्ड है हमारा एडिकवेट का मतलब होता है काफी और इसका सिनॉनियम है सफीशेंट फिर हमारा दूसरा वर्ड है अलाओ का मतलब होता है किसी चीज के लिए मान जाना या फिर उसके लिए हाँ कर देना और इसका सिनॉनियम है पिरमिट फिर थमारा थर्ड वर्ड है बिगिन का मतलब होता है किसी चीज की शुरुवात करना और इसका सिनॉनियम है स्टार्ट फिर चौथा वर्ड है हमारा असिस्टेंस अटे असिस्टेंस का मतलब होता है किसी की सायता करना या उसकी तरपदारी करना और इसका सिनॉनियम है सपोर्ट फिर पांचबा वर्ड है हमारा अस्टोनिस्ट अस्टोनिस्ट का मतलब होता है सप्राइज यानि अस्टोनिस का सिनॉनियम सप्राइज है और इसका मतलब होता है एकदम अचंबित हो जाना हमारा उसके बाद वर्ड आता है चार्मिंग Charming का मतलब होता है Attractive यानि की Attractive वो होता है जो ध्यान कीचता है तो हमारा इसके बाद word है Concise Concise का मतलब होता है Shunk Shape यानि की और इसका Synonym है Brief फिर हमारा इसके बाद word आता है Esteem जिसका मतलब होता है Respect यानि जिसका Synonym होता है Respect और Esteem का मतलब होता है किसी का आदर करना फिर हमारा इसके बाद word आता है Mistake जिसका मतलब होता है Guilty और इसका Synonym है Error और Blund फिर उसके बाद हमारा वर्ड आता है इन इन्वेशन जिसका मतलब होता है आकरमन करना और इसका सेनॉनियम है अटैक और एजल्ट तो इस वीडियो के लिए इतना काफी है